हेलो दोस्तों मैं जानती हूँ मेरे पोस्ट के बाद आप सब बहुत परिशान हुए और आप लोगों ने मुझे बहुत समझाने की कोशिश किया आप लोगों के मैसेज के जरिए मुझे पूरी इंडिया से मेसेजज़़ आएं कि आप स्ट्रोंग बने रहे हैं हां मैं स्ट्रोंग हूँ मैं चाहूं तो hem objetivo क् инструмент की जवाब दे सकती हूं सिर्फ यह रही कि मैं अपने और आपको बहुत पावरलेस फील कर रही थी क्योंकि हम अक्टरों को अतनी आजाद ही नहीं है अगर हम कहीं कुछ रियाक्ट करते हैं तो लोग वहां अगर गंदी-गंदी बाते लिखते हैं बीना जाने या तो फिर publicity stunt कहते हैं और publicity stunt का tag देकर उस बात को दबा दिया जाता है इसी वज़े से शायद कहीं सारे अक्टर घूठते हैं बात नहीं कर पाते हैं अपनी बात नहीं बोल पाते हैं मैं सिर्फ अक्टरों को नहीं कहूंगी I think ये हर जगे हैं कोई जब अपनी आवाज उठाता है तो लोगों से publicity stunt कहते हैं मैं आप लोगों को बता दूँ कि publicity stunt के लिए और भी कहीं तरीके हैं अगर करना हो तो आप लोगों ने मुझे बहुत सपोर्ट किया साथ ही साथ पूरी मेडिया ने सपोर्ट किया मैं तह दिल से शुक्रियादा करते हूँ और मैंने पुलिस से बात की पुलिस का सपोर्ट मुझे बहुत जादा है मैंने F.I.R के लिए बात की अभी पुलिस ने उस शक्स को बुलाया है पुलिस उनसे बातचित करेगी और कारवाई करेगी और जो वो शक्स हैं और उनके लोग ये कह रहे हैं कि उन्होंने भुश्पूरी के खिलाफ अश्रिता के खिलाफ बाते लिखी हैं मैंने भुश्पूरी की फिल्मों और गानों के बारे में जिक्र नहीं किया है मैं ये बता दू कि मेरे पास दबूत हैं उन्होंने मेरा नाम लिखा है और उन्हें मुझे टार्गेट किया है और ठीक है उनका कहना है कि उन्हें मेरे लिए नहीं लिखा पर उन्हें किसी के लिए लिखा है किसी औरत के लिखा है तो उन्हें ये जवाब ज़रूर देना होगा कि उन्हें किस के लिए लिखा है और मेरे पास तो ऐसे भी सबोते जिसमें उनोंने मेरा नाम लिखा है मेरे तस्वीर को इस्तिमाल किया है और वो लिख रहे हैं कि उनको कुछ होता है या उनको धमकियां आ रही है तो मैं एक बात बहुत ही साफ शब्दों में कहे देना चाहते हूं कि मैंने अपनी दर्द का बयां सिर्फ मुंबई पुलीस को किया है मैंने और किसी को नहीं कहा कि आप कोई उनको करे या कुछ जो भी धमकियां या जो भी लिख रहे हैं जो कुछ हो रहा है इसमें मेरा कोई लिना देना नहीं है मैं इस साफ शब्दों में कहना चाहूंगी जो भी वो लोग लिख रहे हैं मुझे उससे कोई लिना देना नहीं है उन्हें किनके कॉल जा रहे हैं किनका क्या हो रहा है मुझे से कोई मतलब नहीं है क्योंकि मेरा उसमें कोई लेना देना है ही नहीं I know मैं जानती हूँ कि अगर मैंने आवाज उठाई है तो मुझे कहीं लोगों की बाते सुननी होंगी कहीं लोग मेरे सपोर्ट में आएंगे और मुझे इस बात की खुशी है कि 7-8 साल से जब मैं इन बातों पर जिक्र कर रही थी कहीं लोगों से मैंने जिक्र किया कि मेरे बारे में बहुत लिखा जा रहा है मोटी, बुढ़ी, नजाने और क्या-क्या फोटोस डाल के लिखा जा रहा है सब ने यही कहा कि उसके बारे में react करने का मतलब है कि उसे public city देना, उसको popular करना, यही सुन-सुन के मैं हमीशा चुप रही और मैंने react नहीं किया, पर अब जब मैंने react किया, क्योंकि मैं mentally harassed हो रहे हैं इस बात से, और जब मेरी health पर बात आ रही है तो मैं उन लोगों मेंसे नहीं हूँ कि अग तो लोगों को पता ही ने चले कि इसको हुआ क्यों, यह क्यों गई depression में या क्या हुआ, मैं चाहती हूँ कि अगर मुझे कुछ हो जाए ना, तो जिनकी वज़े यह लोग हैं, उनके बारे में जरूर पता हो सबको, इसलिए मैंने लिखा, और मैं यह जानना चाहती हूँ कि जब हम अच्छे लोगों के बारे में खूल कर लिखते हैं, फेस्बुक पर या कहीं पर बात करते हैं, तो हम उन लोगों के बारे में यह सोच कर क्यों चुप हो जाते हैं, कि इसे public city क्यों दे, इसे popular क्यों करें, अरे popular तो उनकों करना चाहिए ना, जो गलत काम कर रहे हैं, जो अपनी पोजिशन का गलत फाइदा उठा रहे हैं जो वो शक्स है वो कहते हैं कि वो पत्रकार है अगर इस सरकार कहती है कि किसी भी पत्रकार को किसी औरत के बनावट पे, किसी औरत के शरीर पर किसी औरत की उम्र पर लिखने का पूरा अधिकार है तो जी फिर तो वो गुनेगार नहीं है फिर तो गुनेगार हम हुए सरकार अगर यह कहती है कि सरयाम कोई भी मर्द या औरत किसी को भी बेज़ती कर सकता है उसकी बॉड़ी पर कमेंट कर सकता है मोटा पतला यह जो भी फोटोस डाल के लिख सकता है तो फिर तो हाँ फिर तो गुने तो हम हैं उस दिन में इस तरह परेशान हो गई थी कि अगर मेरे पास मेरी मम्मी या भाई नहीं आते तो शायद मैं पता नहीं मैं किस जोन में थी क्या हो गया था मुझे पर मैं यहाँ सभी को धन्यवाद करना चाहूंगी खास कर पूरी मीडिया को जिनोंने मेरी बात सुनी जिनोंने मेरी बात को महत्व दिया उन्होंने समझा कि हाँ मैं तकलीफ में हूँ उन्होंने इसे पब्लिक सिर्टी स्टन का टैग नहीं दिया और मेरे इंड्रस्ट्री के लोग जो मुझे जिनोंने मुझे बात पहले से देखा है वो सब जानते हैं कि मुझे किसी पब्लिक सिर्टी के जरूरत नहीं है मैं इतनी क्यापेबल हूँ कि मैं कहीं भी जाती हूँ तो लोग मुझे नाम से पहचान जाते हैं फिर भी कुछ ऐसे इंड्रस्ट्री के हमारे लोग हैं जिसे हम दिगज कहते हैं और वो दिगज कहलाने के बिल्कुल लायक नहीं है जिनोंने इसे पब्रिसिटी स्टंग का टाइक दिया अब मैं यह कह सकती हूँ कि हां हमारी इंड्रस्ट्री का हाल इसली ऐसा हुआ है न क्योंकि इस तरह के दिगजों के हाथ में हमारी इंड्रस्ट्री है थैंक्यू पूरी मेडिया को थैंक्यू पुलिस जिनोंने मेरी बात को समझा और मुझे मुझे पोलिस ने डाटा भी कि डिप्रेशन डिप्रेशन क्या है और समझाया भी मुझे और मुझे पूरा वरोसा है कि इस पर कारवाई होगी और देखते हैं कल बुलाया गया है अब वो अपने आपको कितना सही साबित करते हैं मेरे नाम से लिखे हुए जितनी चीज़ें थी सब मैंने पुलिस को दे दी हैं दोस्तों थैंक यू ऐसे ही बने रही है और मेरे जितने दोस हैं जिन्होंने मुझे सपोर्ट किया हमारे इंडस्री की हमारे हीरोज अक्टरसेज, आक्टर जितने भी हैं उन सब ने बहुत सपोर्ट किया और आगे भी मुझे आपके सपोर्ट की जरूरत होगी इसी तरह अगर आप लोग सपोर्ट करेंगे ना तो कोई भी इंसान डिप्रेशन में नहीं जाएगा और नाहीं कोई गलत कदब उठाएगा मैं अपने आपको संभालने की कोशिश कर रहे हूँ और मैं बहुत जल्दी वापस लोटूंगी अपने नॉर्मल रोटीन के साथ थैंक्यू सो मच गाइस थैंक्यू